नमस्कार साथियों, प्रस्तुत है माह नवंबर में होने वाली S.M.C बैठक, विद्यालय प्रबंध समिति बैठक का अभिलेखीकरण। साथियों, इस अभिलेखीकरण की पीडीएफ लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अब देखते हैं कि बैठक का एजेंडा हमें किस प्रकार से लिखना है। साथियों, बैठक का विषय S.M.C मासिक बैठक, एजेंडा तिथि आप चार ग्यारह दो हज़ार चौबीस दिन सोमवार या फिर पाँच ग्यारह दो हज़ार चौबीस दिन मंगलवार अंकित कर सकते हैं अपनी बैठक पंजिका में। आगे प्रस्ताव कार्य योजना सेवा में विद्यालय प्रबंध समिति अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, सदस्यगण, ग्राम प्रधान एवं अभिभावकगण, आप सभी को सादर अवगत कराना है कि दिनांक छः ग्यारह दो हज़ार चौबीस दिन बुधवार को समय साढ़े बारह बजे से डेढ़ बजे तक विद्यालय प्रबंध समिति की मासिक बैठक का आयोजन विद्यालय परिसर में किया जाएगा। अतः आप सभी लोगों की उपस्थिति प्रार्थनीय है। ससमय बैठक में प्रतिभाग करने का कष्ट करें। धन्यवाद। सूचना का माध्यम मोबाइल फोन द्वारा, बच्चों द्वारा, रसोईया द्वारा, स्वयं संपर्क के द्वारा। साथियों, ये बैठक पंजिका के जो ऊपर वाला फ्रंट पेज है, ऊपर वाले पृष्ठ में इतना अंकित हो गया है और ठीक इसके नीचे जो दूसरा पृष्ठ है उसमें हम बैठक के प्रमुख निम्न एजेंडा बिंदुओं पर जो आवश्यक चर्चा होनी है उनको अंकित करेंगे, लिखेंगे। पहला एजेंडा बिंदु जो है सबसे महत्वपूर्ण है वो है नेट परीक्षा पर चर्चा, और दूसरा एजेंडा बिंदु है संचारी रोगों पर चर्चा, तीसरा है इको क्लब के गठन के संबंध में चर्चा, चौथा है विद्यालय प्रबंध समिति पर चर्चा, पांचवा बिंदु है विद्या ज्ञान प्रवेश परीक्षा की तैयारी पर चर्चा, और छठा बिंदु है नवोदय विद्यालय में प्रवेश पर चर्चा, सातवां बिंदु है डीबीटी हेतु आधार कार्ड व खाता सीडेड कराने पर चर्चा। और आठवां एजेंडा बिंदु है ऑपरेशन कायाकल्प पर चर्चा।
बैठक का कार्यवृत्त। महानिदेशक स्कूल शिक्षा के आदेश के क्रम में आज दिनांक छः ग्यारह दो हज़ार चौबीस दिन बुधवार को विद्यालय परिसर में विद्यालय प्रबंध समिति के अध्यक्ष श्री या श्रीमती जो भी हैं उनका नाम लिखा जाएगा की अध्यक्षता में विद्यालय प्रबंध समिति की बैठक आहूत की गई। नियम के अनुसार बैठक का कोरम पूरा है। आज की बैठक में पूर्व समिति पूर्व बैठक की समीक्षा की गई और एजेंडा पढ़कर सुनाया गया एवं विद्यालय में निम्न एजेंडा बिंदु बिंदुओं पर विस्तृत चर्चा की गई। तो सबसे पहले एजेंडा बिंदु है नेट परीक्षा पर चर्चा। नेट परीक्षा आपके यहाँ कब होनी है, उसकी दिनांक यहाँ पर अंकित करनी है इस कॉलम में। ज़रूरी नहीं है कि आप अपनी बैठक पंजिका में इतना डिटेल लिखें। केवल नेट परीक्षा की तैयारी आप अपने विद्यालय में कैसे करा रहे हैं, ओ एम आर सीट भरने की जो प्रैक्टिस अभ्यास आप करा रहे हो बच्चों को, उसके बारे में अभिभावकगण और S.M.C. के सदस्यों को अवगत कराना है। और दूसरा है संचारी रोगों पर चर्चा। तो विभिन्न संचारी रोग जैसे दिमागी बुखार एवं वेक्टर जनित रोग तथा जल जनित रोगों से बचाव हेतु क्या करें क्या ना करें, पुनः प्रभावी संचारी रोग अभियान पर चर्चा की गई। और तीसरा है इको क्लब के गठन के संबंध में चर्चा। पर्यावरण के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए स्कूलों में इको क्लब का गठन किया जाना है। इसके तहत पेड़ लगाना, स्वच्छता अभियान, प्राकृतिक संरक्षण, बागवानी के प्रति बच्चों को जोड़ा जाएगा। यह छात्रों को एक दूसरे के साथ सहयोग करने और अधिक से अधिक सीखने का मौका प्रदान करता है। इसे अपने विद्यालय के पर्यावरण को बेहतर बनाने के लिए सक्रियता का माध्यम बनाता है। इको क्लब के उद्देश्य यह छात्रों का एक समूह होता है जो पर्यावरण के संरक्षण के लिए जागरूकता लाने में समस्याओं को चिन्हित कर उनके निदान हेतु गतिविधियों में अपनी भागीदारी करते हैं। एक क्लब के गठन के अंतर्निहित उद्देश्यों में बच्चों को प्रकृति के, प्रकृति और पर्यावरण के बीच ले जाना और पर्यावरण को कक्षा में पठन पाठन पा, पाठ्यक्रम और गतिविधियों में शामिल करना प्रमुख है। विद्यालय में इको क्लब पर्यावरण शिक्षा गतिविधियों का केंद्र होता है, जो इको क्लब के सदस्यों, छात्रों में उनके समझ और कौशल को बढ़ाकर उन्हें अपने आसपास के पर्यावरण के प्रति जागरूक और जिम्मेदार बनाता है। इसके संबंध में भी अभिभावक को विस्तार से अवगत कराया कराया जाता है आज की बैठक में। और आगे देखिए, चौथा जो एजेंडा बिंदु है वो है विद्यालय प्रबंध समिति पर चर्चा। विद्यालय प्रबंध समिति के स्वरूप, गठन एवं कर्तव्य व दायित्वों पर अभिभावक के साथ साथ चर्चा की गई। विद्यालय प्रबंध समिति की प्रत्येक माह के प्रथम बुधवार को होने वाली बैठक की जानकारी प्रदान की गई। शैक्षिक वर्ष 2024-25 में नवीन S.M.C के गठन की प्रक्रिया में प्रतिभाग करने हेतु अभिभावकों अभिभावकों को जागरूक व प्रेरित किया गया तथा विद्यालय विकास योजना में अभिभावकों का सहयोग प्राप्त किया गया। पांचवा एजेंडा बिंदु है विद्या ज्ञान प्रवेश परीक्षा की तैयारी पर चर्चा। सभी सदस्यों को अवगत कराया गया कि विद्या ज्ञान प्रवेश परीक्षा सत्र 2024-25 के लिए कक्षा छः में प्रवेश हेतु विद्यालय में जिन अभिभावकों के बच्चे कक्षा पाँच में पढ़ रहे हैं और जिन बच्चों ने आवेदन किया है, उनकी परीक्षा की तिथि एक दिसंबर को होगी। उन बच्चों के अभिभावकगण बच्चों की परीक्षा की तैयारी में विद्यालय का सहयोग करें, यथासंभव पुस्तकें उपलब्ध कराते रहें अपने बच्चों के लिए। तो इस तरह से विद्या ज्ञान प्रवेश परीक्षा की तैयारी पर S.M.C में चर्चा की गई। और छठा एजेंडा बिंदु है नवोदय विद्यालय में प्रवेश पर चर्चा। ठीक इसी तरह से नवोदय विद्यालय में प्रवेश हेतु बच्चों के अभिभावकों को और S.M.C के सदस्यों को अवगत कराया गया कि बच्चों को तैयारी कैसे करानी है। आप ज़रूरी नहीं कि जितने बिंदु इसमें लिखे हुए हैं, जितने वाक्य लिखे हुए हैं, आप इसमें अपनी आवश्यकता और बैठक पंजिका में स्पेस के अनुसार लिख सकते हैं। और सातवां एजेंडा बिंदु है डीबीटी हेतु आधार कार्ड व खाता सीडिट कराने पर चर्चा, जो कि यह एजेंडा बिंदु हर एक बैठक में लिखा जाता है। इसमें बहुत ही डिटेल में एक एक मद का वर्णन किया गया है कि जो बारह सौ रुपये डीबीटी में भेजे गए हैं उसको किस तरह से अभिभावकों को अपने बच्चों के लिए व्यय करना है। आठवां एजेंडा बिंदु है ऑपरेशन कायाकल्प पर चर्चा। आपके विद्यालय में जो भी कार्य अधूरे हैं उनके बारे में आप अपनी S.M.C और प्रधान, ग्राम प्रधान जी से संपर्क कर उन कार्यों को पूरा कराने का प्रयास कर, कर रहे हैं, ऐसा इसमें अंकित करें। निपुण भारत मिशन पर चर्चा। इसमें अभिभावकों को जो निपुण प्रगति रिपोर्ट है उससे अवगत कराना है कि कक्षा एक दो तीन में बच्चों ने क्या प्रगति माह नवंबर तक हासिल की है।
आप इसको शॉर्ट में यहाँ लिख सकते हैं। चर्चा के अन्य बिंदु और भी हैं। इस तरह से दिव्यांग बच्चों हेतु समर्थ कार्यक्रम पर चर्चा, अभिभावक द्वारा बच्चों को नियमित विद्यालय भेजने पर चर्चा, विद्यालय के परिवेशीय वातावरण पर चर्चा, विद्यालय में बच्चों के ठहराव पर चर्चा, एमडीएम की गुणवत्ता पर चर्चा, विद्यालय में नियमित प्रार्थना सभा आदि पर चर्चा की गई। इसके साथ ही बच्चों के उज्जवल भविष्य की कामना के साथ आज की बैठक में उपस्थित हुए सभी बच्चों के माता पिता अभिभावकों को धन्यवाद ज्ञापित कर माह की अगली बैठक हेतु पुनः उपस्थित रहने का आग्रह कर आज की बैठक की कार्रवाई समापन किया गया। साथियों, हो सकता है कि इस स्क्रीन रिकॉर्डिंग में आपको लिखने में समस्या हो तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से लिंक के माध्यम से इस पीडीएफ को डाउनलोड कीजिए और स्पष्ट साफ अपनी बैठक पंजिका में इस बैठक का अभिलेखीकरण कीजिए। धन्यवाद।